कोलकाता हमारे देश के सबसे बड़े और पुराने महानगरों में से एख है इस बेहत खुब सूरत रंगी बिरंगे सहर को दुनिया भर में City of Joy के नाम से जाना जाता है तो आई ये जानते हैं की क्यों इस सहर को City of Joy यानि खुसियो का सहर कहते हैं पीली टैक्सी, पुलिस की सफेध यूनिफॉर्म, हावडा व्रिज या रशोगुला सौखी लोग इन में से कोई भी चीज आपको दिखाई दे जाए तो समझ जाईए कि यह सहर कोलकाता के अलावा दूसरा कोई नहीं है दिल्ली से पहले अमारे देश की राजधानी रही कोलकाता पहले कलकाता के नाम से जानी जाती थी आज भी बहुत से लोग आपको मिल जाएंगे जो कोलकाता नहीं कलकाता ही कहते हैं बेहत खुबसूरत यह सहर अपने में देश के इतिहास और संस्कृति को सजोए हुए है यह देश की पुरानी राजधानी ही नहीं बलकि संस्कृतिक राजधानी भी है ब्रिटिस काल में यहां कई खुबसूरत इमारते और महल बनवाए गए जिस कारण से इस सहर को महलों का स के मैदान हर तरफ यहां भीड़ी भीड़ दिखती है फिर चाये हावडा रेल्वेस्टेशन हो या सियालदा यह सहर 24 घंटे दोड़ता भागता है कुलकाता भारत के उन सहरों में से एक है जहां फुटबॉल का जुनून लोगों के सर्चड बूलता है यहां इस्तित सौट ल लोगों को लुभाने के लिए और कई चीजे हैं हुगली नदी के किनारे की जमगठो या फिर दुर्गापूजा की धूम लोग यहां छोटी सी छोटी खुजियों को बड़ा से बड़ा समझ कर इंजॉय करते हैं सभी एक दूसरे को बराबर समझते हैं लोग यहां भले ही कम कमाएं लेकिन जादा से जादा खुसिया बिखेरने की कोशिस करते हैं ऐसी और कई चीजे हैं जो कुलकाता सहर को दुनिया भर में खास बनाती है यही कारण है कि दुनिया भर के लोग कुलकाता जरूर घूमना चाहते हैं कुलकाता सहर इनी सब खुबसूरतियों के आपको City of Joy के बारे में जानकर कैसा लगा हमें जरूर बताएं